आज का टाइटल देखके आपको लग गया होगा कि टाटा ने ऐसा पैतरा खेल दिया है नेक्सॉन में सनरूफ देकर और वो भी मिड वेरियंट से जिससे जो इसके बाकी कॉम्पिटेटर्स हैं वो पूरी तरह से चित हो गए हैं आज अपनी वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे टाटा नेक्सॉन अपने सेग्मेंट यानी कॉम्पेक्ट एस्यूवी के सेग्मेंट में बादश्या बन सकती है हम सब को पता है कि टाटा नेक्सॉन इंडिया की फर्स्ट कॉम्पेक्ट एस्यूवी है जिसने ग्लोबल वेरियंट से ही sunroof का option देना शुरू कर दिया है ये आपको पहले XZ plus variant में ही केवल offer किया जाता था sunroof लेकिन अब आपको XM XMA variant में भी sunroof offer किया जाएगा और इसके लिए आपको सिर्फ 50,000 रुपए extra देने होंगे इतना ही नहीं इस optional S के साथ आपको sunroof के अलावा automatic headlamps के भी option एड़ कर दिया जाएंगे साथ ही rain sensing wipers आपको मिल जाएंगे और steering mounted controls भी मिल जाएंगे यानि 50,000 रुपए में आपको ये 4 बड़े premium features एड़ कर दिये जाएंगे आपको अगर comparison करके मैं समझाने की कोशिश करूं तो XM का जो petrol variant है जिसमें ये S का option अगर आप add कर देते हैं तो इसकी कीमत 8,37,000 रुपए है यानि Nexon XMS variant में आपको 8,37,000 रुपए में sunroof मिलेगा automatic headlamps मिलेंगे, rain sensing wipers मिलेंगा और steering mounted controls भी add हो जाएंगे और अगर mainly हम sunroof की बात करें तो अगर आपको Hyundai venue में sunroof चाहिए तो उसके लिए आपको 9,84,000 रुपए खर्च करने पड़ेंगे Honda की WRV में अगर आपको sunroof चाहिए तो 9,80,000 रुपए खर्च करने पड़ेंगे वहीं Ford की EcoSport के 10,77,000 वाले variant में आपको sunroof मिलता है और वहीं अगर Mahindra XUV300 की बात करें तो 11,12,000 वाले variant में आपको sunroof मिलता है तो इसलिए मैं यह कह रहा हूँ कि यह Tata का master stroke है क्योंकि आपको सिर्फ सवा 8,00,000 में sunroof मिल रहा है आपको एक और चोटा सुधाराण दें कि अगर हम होंडा की Jazz को भी देखें जो की एक हैजबेक है उसमें भी आपको sunroof 8,00,000 रुपए के variant मिलता है यानि इस से लगभग 37,000 रुपए महंगा और other compact SUVs के segment में आपको extra लगभग 1,500,000 रुपए खर्च करने पड़ेंगे अगर आपको sunroof वाला variant चाहिए तो एक तरह से कहें यह Tata का एक smart move था कि वो अपने mid variant, lower mid variant से ही sunroof offer करने लगे हैं और अब इससे लोगों को और option मिल जाएगा क्योंकि Tata Nexon already एक safest SUV है और आपको बता दें कुछ महीन में पहले भी Tata ने Nexon में जो basic safety features आते थे उसके अलावा भी जो उनके premium safety features थे उनको भी उनोंने add कर दिया था जिससे Tata Nexon के base variant से ही आपको ABS मिलता है, dual air bag मिलता है, EBD मिलता है, seat belt pretensioner मिलता है isofix child seat socket मिलता है, brake disc wiping मिलता है, ESP मिलता है, traction control मिलता है brake assist मिलता है, hill hold assist मिलता है, roll over mitigation मिलता है ये वो features हैं जो आपको अमोमन 15 से 20 लाक वाली गाडियों के top variant में मिलता है लेकिन Tata अपने Nexon और Harrier के base variant से ही ये safety features आपको देती है और साथ ही अब इसमें ये जो premium features जैसे sunroof, automatic headlamps, rain sensing wipers, steering mounted control अगर lower mid variant से ही ये देना शुरू कर देते हैं तो Tata Nexon एक complete package बनती हुई दिख रही है साथ ही साथ ये एक affordable package भी है कि अगर आपको ये features चाहिए अगर आप sunroof का शौक रखते हैं तो आप लगभग 9.5.9 लाक रुपए में on road Tata Nexon में इस feature का फायदा उठा सकते हैं दोस्तों हाल फिलाल में Kia की Sonnet भी launch हुई है प्राइज हलाकी reveal नहीं हुए है लेकिन जो उसके features है no doubt उसमें बहुत सारे ऐसे best in segment features है first in segment features है और Seltos के बाद Sonnet भी एक Kia का दमदार product साबित होगा compact SUV के रूप में आपको features तो मिल रहे हैं लेकिन Sonnet में मैं जो अभी तक realize किया हूँ उसकी price को देखते हुए कि जो Sonnet की price होगी जिसमें आपको ये सारे premium features मिलेंगे उसकी price काफी जादा होने वाली है ऐसे में अगर हम comparison करके देखे Tata Nexon से तो Nexon यहाँ पे मुझे एक बहतरीन विकल्ब दिखता है कि अगर आप compact SUV 10 लाग के अंदर लेना चाते हैं तो आपको जितने features Tata Nexon में मिल जाएंगे उतने features आपको इस segment की किसी भी गाड़ी में नहीं मिलेंगे फिर वो चाहे safety की बात हो और चाहे premium features की और August के sales figure को देखें तो Tata को लोगों का काफी प्यार मिला है Tata ने अब 20 साल पुराना record तोड़ा है और काफी अच्छे sales figure उनको August में मिले हैं बस मैं यहाँ Tata को यही एक चीज़ कहना चाहूंगा कि उनको अपने showroom और service centers की condition और उसकी quality को improve करने की ज़रूत है क्योंकि लगातार मुझे comment section में लोगों को मिलता है कई लोगों ने लिखा कि मैं गाड़ी लेने गया तो मुझे वहाँ पे किसी executive ने attend नहीं किया मुझे उल्टा phone मिला के उनको बार-बार बात करनी पड़ रही थी और वही service center का भी लोगों ने बहुत सारे मेरे videos में कई Tata कैसे videos है जिनमें उन्होंने complain की है तो बस यही एक मेरी गुजारेश है कि Tata एक बहतरीन product बना रहा है safe product बना रहा है premium features भी दे रहा है और इस तरह से अगर वह अपनी quality और service को better करेंगे तो जरूर Tata और Tata का next on एक बहतरीन विकल बनेगा लोगों को compact SUV के रोप में तो दोस्तों आपकी क्या राया है आप comment section में लिखकर हमें जरूर बताएं तो दोस्तों हमारे चैनल को subscribe करिए साथी bell icon दवाईए जिससे हम जो भी अगला वीडियो release करेंगे वो आप तक तुरंद पौन